तो आज मैं आपके लेकर आई हूँ बेसन मसाला प्राउन रेसिपी बहुत ही सिंपल मसालों के साथ तयार की गई यह प्राउन की रेसिपी आपको अच्छी लगेगी और अगर आपको अच्छी लगे तो आगे शेयर ज़रूर करें तो फिर देर नहीं करते हो सिंपल और एक चमच नीबू का रस अब एक पेश्ट बनाएंगे और वह वोगा लैसन और हरी मिर्ज का तो मैंने यहां पे 20 करिया लैसन के लिए रखिए हैं और 4-5 हरी मिर्ज का इस्तेमाल किया है अब इसको हमें अच्छे से पीशना है और उसके बाद इसको हम एड़ कर देंगे प्राउन के अंदर और अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे 1 फोर टीज़पून हल्दी और थोड़ा सा नमक और बहुत थोड़ी सी लाल मिर्च अब इन सभी मसालों को हमें प्राउन के साथ अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद इसमें हम डालेंगे 2 चमच बेसन और बेसन डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे सारा बेसन को हम अच्छे से प्राउन के उपर लगाएंगे और उसके बाद इसे हम इसी तरह से 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद इसको हम करेंगे फ्राई तो फिर मिलते हैं 15 मिनट के बाद, तो फिर चलिए प्राउन को फ्राई कर लेते हैं, और मैंने फ्राई करने के लिए सरसो के तेल का इस्तेमाल किया है, और मीडियम टू हाई रखना है गैस को, और उतने ही प्राउन डालने हैं जितने आ जाएं, और प्राउन डालने के बाद आप इसे जब तक ना पल्टें जब तक अच्छे से एक तरफ से ना सिख जाए और जब सिख जाए तो आप उसे दूसी तरफ से पलट के से और अच्छे से सिखने के बाद आप इसे बाहर निका लीजिए और उसके बाद इसी तरह से हमें सारे प्राउन सेख करके तयार कर ले आधा चमच साबुत जीरा और आधा चमच साबुत सौफ तीन प्याज चॉप करी हुई और उसको हम डाल देंगे इसके अंदर और अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा प्याज से फिर वो सबजी मीठी हो जाती एक चमच लहसन हरी मीठी का पेष्ट और उसके बाद इसमें कुछ हम हरी मीठी काटकी डालेंगे और उसके बाद इस प्याज को पकाना है जब तक कि अच्छे से लाल नहीं हो जाती तो यहां पर यह प्याज हमारी तयार है अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले आधा लाल मिर्च और इसमें जाएगा दो चम्मस धनिया पाउडर अब इन सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करना है और अब इसमें जाएगा पानी तो पानी के लिए मैं इस्तेमाल करूंगी वो बर्तन जिसके अंदर हमने प्राउन को मिक्स किया था क्योंकि इसमें बेसन है पानी डाल करके और वह पानी मसाले में डाल देंगे अर मसाले तब तक पत्क पर काएंगे जब तक उसके तेल बहार दी今天 को एगा तो फिर उसके अंदर आप जिसके प्राउन् फ्राइबड़े और अधर दीजेगा अब 2-3 मिनट के लिए ढकन कर प्राउन को पंकने देंग दो से तीन मिनट के बाद आप उसे चेक करिए अब उसके अंदर हम डालेंगे गरम मसाला, आधा चमच और उसके बाद स्वात के अनुसान नमक और नमक हमने इसमें मेरिनेट किया था तब भी एड़ किया था तो टेस्ट करिएगा उसके बाद एड़ करिएगा बारी कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, गैस को करेंगे बन और उसके बाद इसको हम ढख करके दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से चोड़ देंगे अब आपको जब खाना हो तब आप सर्फ कर सकते हैं तो बस यहां पर यह तियार हो चुकी है और आपको जब बनाना हो आप बना के खाएं बहुत स्वाद की लगती है और प्राउन बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता क्योंकि हमने इसे फ्राइ भी किया था तो फिर इस रेसिपी को एक बार ट्राइ ज़रूर करें और अगर यह अच्छी लगे तो आगे शेयर कर दीजेगा और अगर अच्छी ना लगे तो बता दीजेगा तो फिर रेसिपी मेरी स्वाद आपका अपना बने रहें चैनल के साथ आपका मेरा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया